दोस्तों, बचपन से हम लोग यही सुनते आ रहे हैं कि तंबाकू खाने से, सिगरेट पीने से या शराब पीने से CANCER होता है, और ये कुछ हद तक सही भी है, लेकिन पूरी तरह नहीं। जैसे जैसे Homoeopathy में इंसान अंदर गहराइयों में जाने लगता है, वैसे वैसे हर एक चीज़ का कारण समझ में आने लगता है। तो मैं ये कहूँगा कि गहराई में जाने के बाद ये पता चला कि ये तंबाकू, शराब या सिगरेट यही वजह नहीं है CANCER के, CANCER के दूसरे भी वजह हैं। दोस्तों, अगर हम लोग मान लेते हैं, दो मिनट के लिए मान लेते हैं कि तंबाकू खाने से CANCER होता है, ओके। मैं गांव में देखा हूं अक्सर 95% जो लोग हैं वो टोबैको कंज्यूम करते हैं या खाते हैं या सिगरेट पीते हैं, किसी न किसी रूप में तंबाकू का सेवन करते हैं और बहुत बुरी तरह, यानी दिन भर उनका हाथ मुंह में दबा ही रहता है तंबाकू। पर CANCER, उसमें से कितनों को CANCER होता है? गांव में बहुत सारे ऐसे होते हैं जो दिन भर बीड़ी पीते हैं, जैसे काम करने वाले बेचारे। आपने भी देखा होगा, आप कभी गांव जाएंगे तो देखेंगे। पर मेरा सवाल है, इसमें से कितनों को CANCER होता है? सबको होता है? नहीं। क्यों? ये जब हम Homoeopathy में घुसते हैं ना तो पता चलता है दोस्तों। देखिए, <clears throat> ऐसा कहा जाता है कि वाटरमेलन, वाटरमेलन सैंडी सॉइल पे यानी रेतीले ज़मीन पे बहुत अच्छे से आ, उसका फल लगता है या फ्लोरिश होता है या फलता फूलता है उसका पौधा। रेतीली ज़मीन पे अगर हम आम का पेड़ लगा देंगे तो वाटरमेलन नहीं हो जाएगा वो।
मेरे कहने का मतलब ये है दोस्तों <coughs> कि अगर रेतीली ज़मीन हम लोग टोबैको को, स्मोकिंग को या अल्कोहल को मान लें, तो अगर वाटरमेलन का बीज रहेगा तो ही वहाँ से वाटरमेलन पैदा होगा, लेकिन अगर वो बीज आम का है तो वाटरमेलन पैदा नहीं होगा। कैंसरस, कैंसर एक स्टेट ऑफ माइंड है। जब तक वो स्टेट इंसान में नहीं होता, कैंसर नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता, चाहे वो दिन भर तंबाकू खाए। बीड़ी पीने वाला बंदा है, आप देखोगे आ, कैंसर से ज़्यादा लोगों को टीबी होता है, tuberculosis. Why not cancer? हमारा जो इंडिया कंट्री है वो अभी इसी फेज से जा रहा है, अभी कैंसर का फेज आने वाला है और दिन पे दिन आप देख रहे होंगे कि कैंसर के पेशेंट रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बढ़ते जा रहे हैं। ऐसी मानसिकता बनती जा रही है लोगों की कि कैंसर बीमारी समाज में अपना हाथ पैर पसारे जा रही है। और कई बार तो ऐसा होता है दोस्तों, <coughs> मैंने ऐसा भी देखा है कि पेशेंट किसी चीज़ का सेवन नहीं करता, न वो तंबाकू लेता है, न वो सिगरेट पीता है, न वो शराब पीता है, फिर भी उसे कैंसर हो जाता है। आप भी सुने होंगे। तो वहाँ पे ये लॉजिक कहाँ गया, क्यों होता है उनको? वही मैं बता रहा हूँ। जब तक माइंड कैंसर का ना हो, जब तक मेंटालिटी कैंसर की ना हो, कैंसर की मेंटालिटी ही कैंसर को इनवाइट करती है। थोड़ा सा ब्रीफ में, बहुत हल्का सा हम लोग आज इसके ऊपर नज़र डालेंगे। ओके दोस्तों, अक्सर मैंने देखा है कैंसरस जो पेशेंट होते हैं वो बड़े आ, सादे होते हैं, वो सिंपल होते हैं। At the same time they are very lovely, बड़े खूबसूरत होते हैं दिखने में। आ, उनका बोल चाल, ढंग, तरीका सब कुछ अच्छा होता है। ये ट्यूबरकुलर में भी है, उनको घूमना फिरना पसंद होता है, ये ट्यूबरकुलर में भी है, उसको भी घूमना फिरना पसंद है। देखिए कैसे पैरेलली चल रहे हैं दोनों, ठीक है, लेकिन ये थोड़ा सा अलग हो जाते हैं।
ये बंदे आ, बड़े सेंटिमेंटल होते हैं, सिंपथेटिक होते हैं। आ, बहुत सारे कैंसर मेंटालिटी के पेशेंट अगर उनके सामने किसी जानवर को काट दिया, समझो वो कैंसरस मेंटालिटी का पेशेंट है या वो इंसान है, वो <clears throat> mutton लाने चला गया या चिकन लाने चला गया और उसके सामने ही उस एनिमल को काट रहे हैं, बहुत ज़्यादा मुमकिन है कि वो छोड़ देगा खाना, क्योंकि वो इंसान तो इंसान, जानवरों के भी सफरिंग को बर्दाश्त नहीं कर पाता। वो देख नहीं पाता कि ब्रूटैलिटी उसे सहन नहीं होती। दूसरों का दुख देख के वो बड़ा दुखी हो जाता है, दूसरों का खुश देख के वो खुश हो जाता है, बड़ा सेंटिमेंटल होता है। इसके पेशेंट हमेशा हंसते रहते हैं और ये सिर्फ दिखने में ही खूबसूरत नहीं होते, इनका स्वभाव भी खूबसूरत होता है। हमेशा ये कोशिश इनकी हमेशा रहती है कि कोई मेरी वजह से दुखी ना हो। लोगों से हमेशा मिलते रहना, समाज में हमेशा रहना, आप ये कह सकते हैं कि हमेशा वो चाहते हैं कि मैं दूसरों को खुश रखूं, दूसरों को मैं किस तरीके से खुश रखता हूं, किसी को नाराज़ नहीं करना चाहते। और जब आदमी ऐसे स्वभाव का होगा तो ऐसे इंसान को बट नेचुरल है कि बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन मिलता है। So they gather they gather lot of appreciation from the other peoples. दूसरों से उनको बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन मिलता है। अभी कुछ जगहों पे ये बहुत सेंसिटिव होते हैं नॉइज़ को लेके, ठीक है। <clears throat> एक कैंसेरियस मेंटालिटी का पेशेंट है या इंसान है, उसके सामने अगर कोई म्यूज़िक चालू है और वो म्यूज़िक धाड़ धूड़ धाम धूम जोर वाला, आ, समझ गए ना आप, उस तरह का म्यूज़िक है, तो वो अपसेट हो जाता है, वो टॉलरेट नहीं कर पाता वो चीज़ों को। या फिर बच्चे चिल्ला रहे हैं वो उससे, क्योंकि श्रिल साउंड या लाउड साउंड ये दोनों उसको तकलीफ देते हैं। तो वो कभी म्यूज़िक पसंद भी करता है ना, तो वो सॉफ्ट म्यूज़िक पसंद करता है, सेंटिमेंटल म्यूज़िक पसंद करता है, इस तरह के म्यूज़िक पसंद करता है वो।
ये पेशेंट बहुत ज़्यादा नेचर लवर होते हैं दोस्तों। प्रकृति से इनको बहुत प्यार होता है। जहाँ भी ये हरियाली देख लेते हैं, वो देख के इनके अंदर एक अजीब सी प्रसन्नता आती है, खुशी आती है, हैप्पीनेस आती है। नेचर से मेरा मतलब सिर्फ हरियाली से ही नहीं है। आप सी शोर ले लो, हिल स्टेशन ले लो, कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे नेचर बहुत अच्छे से बिखरी हुई है, वहाँ पे वहाँ पे जाके वो बहुत खुश हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा नेचर लवर होते हैं और ये एनिमल्स को बहुत पसंद करते हैं। ये एनिमल्स को हर्ट करना पसंद नहीं करते दोस्तों। गॉट it? सो इस तरह की मेंटालिटी, सॉफ्ट, डेलिकेट, ग्रेसफुल, ऐसा नेचर होता है उनका, सेंटिमेंटल, सिंपथेटिक। अक्सर मैंने देखा है ऐसे लोगों को ही आ, कैंसर का शिकार होते मैंने देखा है। ये मेरा अपना प्रैक्टिस के दौरान मिला हुआ है और है भी ऐसा। कई पेशेंट ऐसे आते हैं कैंसरस, उनको देखने में ऐसे लगता है बड़े सिंपल हैं, उनका ड्रेसअप बहुत सिंपल रहेगा, लेकिन नीट एंड क्लीन रहता है। वो जब आपके पास बैठेंगे दोस्तों, वो आपको बहुत इज्जत देंगे। उनका प्रेजेंस आपको डिस्कम्फर्ट फील नहीं करता, प्लीजेंट फील करता है। अच्छा लगता है जब कैंसरस आपके पास बैठा हो। कई बार तो ये आ, अगर वो ग्रुप में रहते हैं तो सबकी जिम्मेदारियां भी उठा लेते हैं, यानी दूसरों के लिए दर्द सहते हैं। इनकी सहन शक्ति बहुत ज़्यादा होती है दोस्तों। और एक चीज़ <clears throat> ये हमेशा कंसर्न रहता है इनको कि दूसरे मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, what other things about me, ये इनमें बहुत स्ट्रांग होता है। शायद इसीलिए ये इतने सोशल, स्माइलिंग, सिंपथेटिक, क्योंकि इन्हें अप्रिसिएशन चाहिए। ये पसंद करते हैं कि लोग अप्रिशिएट करें। People should praise him, people should appreciate him, ये उनका डिज़ायर होता है। सो, इस तरह का मेंटालिटी होता है कैंसरस। अगर ऐसे बंदे ज़रूरत से ज़्यादा टोबैको का सेवन कर रहे हैं, स्मोकिंग कर रहे हैं या शराब पी रहे हैं, तो ऐसे पेशेंट को कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं as compare to dull peoples.
सो, ये वीडियो बनाने का मेरा मेन मकसद यही था कि जब तक कैंसर की मेंटालिटी ना हो, कैंसर नहीं आता। इट हार्डली मैटर्स कि आप क्या सेवन कर रहे हो। किसी भी बीमारी को आने के लिए दोनों चीज़ों की ज़रूरत होती है, पॉजिटिव फैक्टर और इनवाइटिंग फैक्टर। आपका नेचर उसे इनवाइट करता है और पॉजिटिव फैक्टर जो मैंने बताया, tobacco, smoking, alcohol. I think ये वीडियो यूज़फुल होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि मुझे जो मिला मैं आपको दिया। ठीक है दोस्तों, मुझे पता है कि जो आज तक हम सब मान रहे थे कि टोबैको ही इसका मेन वजह है, ये पार्शियल सच था और इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आएंगे मुझे लगता है। सो जो भी आपके जेहन में सवाल उठ रहे हों पूछिएगा, कोशिश करूंगा जवाब देने का। दोस्तों, thank you very much.